हाय गाइस, तो आई होप आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं डेली जीके जीएस सीरीज़ का सेट नंबर फोर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे पंद्रह एमसीक्यू क्वेश्चन जो कि प्रीवियस एग्जाम से पूछे जा चुके हैं। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया Focus Study, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपसे कोई भी वीडियो और कोई भी अपडेट मिस ना हो सके। So now will move to the first question. देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the famous Khajuraho group of monuments was constructed by. आपको उसका आंसर पता होगा, आप शायद इसमें कंफ्यूज होंगे, बट इसका सही आंसर है चंडेलास। देखिए चंडेलास का अपना एक इतिहास है जो कि नाइन्थ सेंचुरी से थर्टीन सेंचुरी के बीच में एग्जिस्ट करता है। इनकी जो गद्दी थी उसका जो स्थान था वो था बुंदेलखंड, जिसका, जिसका मेजर पार्ट आपका मध्य प्रदेश से बिलोंग करता है और थोड़ा सा पार्ट यूपी में भी है। ये एक अच्छा बहुत ही सुंदर शहर है, हिली एरिया हल्का हल्का, और काफ़ी अच्छा मौसम होता है यहाँ पे। तो खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स एक, आ, एक स्टैटिक इसमें जीके बनता है, वो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है ये, ठीक है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट। इसका मेजर ऑफ द फंड आता है वो यूनेस्को से आता है और बाकी इसको एएसआई देखती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, ठीक है। ये एक जैन टेम्पल है और ये आपका मध्य प्रदेश में है, झांसी जिला जो है हमारा उसके थोड़ा सा दूर बीस पच्चीस किलोमीटर वहाँ ये एग्जिस्ट करता है। तो चलिए मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए ये क्या बोल रहा है, as per the table of precedence. देखिए ये क्या होता है, बेसिकली एक प्रायोरिटी प्रोटोकॉल होता है जिसमें डिग्निटरीज, फंक्शनरीज, ऑफिशियल जो भी डेलीगेट्स होते हैं हमारे देश की ब्यूरोक्रेसी के, तो उनकी रैंक के अकॉर्डिंग हम इनको प्रायोरिटी देते हैं। तो अगर आप मुझसे पूछेंगे कि इसका सही आंसर क्या है, तो देखिए होल्डर ऑफ भारत रत्न एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है हमारे देश का, बट ये इसमें अभी इंक्लूड नहीं हुआ क्योंकि ये एक अवार्ड होल्डर है और इनको एक अवार्ड दिया जाता है जो कि सर्वोच्च पुरस्कार होता है, बट इसमें इनको अभी फ़िलहाल प्रायोरिटी नहीं मिलेगी क्योंकि ये नेशनल सिक्योरिटी और नेशनल प्रायोरिटी का इशू होता है, ठीक है। जज of supreme court of India, ये भी इसका गलत आंसर है। डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, ये भी नहीं हुआ इसका। इसका सही आंसर होगा कैबिनेट मिनिस्टर ऑफ यूनियन। तो देखिए कैबिनेट मिनिस्टर ऑफ यूनियन वही होता है जो जैसे हमारे राजनाथ सिंह जी हैं गृह मंत्रालय में, और निर्मला सीतारमन है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में। तो आ, ये हमारी आ, जो बैकबोन है ब्यूरोक्रेसी उसका हेड, उनके हेड होते हैं, तो इनको प्रायोरिटी पे पहले पहले रखा जाएगा, उसके बाद इन आ, जो हायरार्की वाइज और जो, जो भी ऑफिसर्स जो भी सेक्रेटरीज होंगे उनको बाद में रखा जाएगा। तो प्रायोरिटी हम देंगे कैबिनेट मिनिस्टर ऑफ यूनियन को। और और आप जैसे क्वेश्चन बोल रहा है टेबल ऑफ प्रेसिडेंस, मतलब कि प्रायोरिटी वाइज, ठीक है। चलिए काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आप इसको एलिमिनेट भी कर सकते हैं ऑप्शन से। देखिए ये क्या बोल रहा है, हाई यील्डिंग वैरायटीज़। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बट यहाँ पे इन्होंने स्टैटिक क्वेश्चन पूछा है कि high yielding varieties of wheat were developed in, first developed in, मतलब पहली बार कब बनाया गया था, कौन से, कौन से देश में बनाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो है मैक्सिको, ठीक है। देखिए हाई यील्ड वैरायटीज़ होती है बेसिकली एक उपजाऊ तरह की फसल होती है जो, आ, जो सही टाइम पे हमें फसल प्रोवाइड करती है और उसको ज़्यादा उसकी क्रॉपिंग करने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। तो आ, ये मोस्टली होती है वीट, कॉर्न, सोयाबीन, ठीक है, राइस, चावल, आलू, कॉटन, कपास। तो ये सब एक हाई यील्डिंग वैरायटी होती है और जो कि हमारे, आ, हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर का बैकबोन भी है, ठीक है। और आ, ये एच वाई वी जो कि हमारे ग्रीन रेवोल्यूशन से भी काफ़ी ज़्यादा जुड़ा हुआ है, जो कि स्टार्ट हुआ था 1960 में, ठीक है। इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर। तो उसका सही आंसर होगा मैक्सिको। देखिए ये क्या बोल रहा है कि who among the following leader was not a founding member of H S R A, Hindustan Social Republican Army. देखिए uh, पहले तो आपको बता दूं कि H S R A basically है क्या, ये कब स्टैब्लिश हुई थी। ये स्टैब्लिश हुई थी 1928 में, ठीक है, 1928। और ये स्टैब्लिश हुई थी दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में, जहाँ पे अभी एक स्टेडियम है फिरोज शाह कोटला। और इसको स्टैब्लिश किसने किया था? देखिए आप, आपने सुना होगा इनकलाब जिंदाबाद के नारे यहीं से लगे थे, ठीक है। और इसको जो, इसकी जो स्थापना की थी वो की थी चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सुखदेव और जोगेश चंद्र चटर्जी, ठीक है। चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सुखदेव और जोगेश चंद्र चटर्जी। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन अगर आप एलिमिनेट करेंगे तो इसका जो सही आंसर होगा, जो इनका फाउंडिंग मेंबर नहीं था, वो है बदरुद्दीन त्याबजी। ठीक है, ये इससे बिलोंग नहीं करते, बट आप ये सीधे सीधा आप एलिमिनेट कर सकते हैं अगर आपको इनके बारे में थोड़ा भी पता होगा तो, क्योंकि ये एक हमारे फ्रीडम फाइटर थे बट इनका इनमें कोई रोल नहीं था। ठीक है, चलिए ये क्या बोल रहा है, channel tunnel is the name of an under sea tunnel connecting. देखिए आ, एक अंडर सी टनल है जो कि यूके और फ्रांस, देखिए मैं आपको बना के दिखाता हूँ। ये है सपोज आपका यूनाइटेड किंगडम, ये है फ्रांस, ठीक है। तो एक इनको कनेक्ट करता है चैनल टनल, जो कि एक अंडर सी टनल है और यहाँ से वहाँ की दूरी तय करने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, क्योंकि यहाँ से जाने का रास्ता सिर्फ यही है बाय रोड और बाय टनल थ्रू, और जैसे भी जा सकते हो, वरना आपको फ़्लाइट लेनी पड़ेगी। तो आ, ये कौन सी कंट्री में बिलोंग करता है और कौन से कंट्री को कनेक्ट करता है, तो मैंने आपके सामने फिगर बना रखी है ब्रिटेन और फ्रांस। तो इसका सही आंसर है फ्रांस एंड इंग्लैंड। ठीक है, इंग्लैंड एक तरह का काउंटी है और प्रोविंस कह सकते हैं आप इसको, जो कि यूके में है, और यूके में टोटल फाइव प्रोविंस है। ठीक है, चलिए ये क्या बोल रहा है, which of the following river is not a part of Ganga river system. देखिए आपको ये, आप इसका ऑप्शन, इसको ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। देखिए हिंडन रिवर आपको पता होगा, ये हमारे गाज़ियाबाद में है और इसका एक एयरफोर्स स्टेशन भी है, हिंडन एयरफोर्स स्टेशन। तो this is also part of Ganga river. Son is also part of Ganga river and Mandakini is also part of Ganga river. But ये जो धनसरी है ये आसाम की नदी है। ठीक है, आ, ये कोई एक गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट है आसाम में और ये नागालैंड में भी जाती है। ठीक है, दीमापुर। तो ये एक नागालैंड की पहाड़ियों से निकलती है ये नदी। ठीक है, a peak in Nagaland is the origin of Dhansiri river. ठीक है, चलिए ये क्या बोल रहा है, देखिए एक और लिंक और स्टेट आ गया यहाँ पे, the strait of Gibraltar. Correct answer इसका जिब्राल्टर है। The strait of Gibraltar connect the Mediterranean Sea with the Atlantic Ocean. देखिए ये भी एक, एक स्ट्रेट है, देखिए मैं आपको बना के दिखाता हूँ। ये है आपका यूरोप और ये है आपका अफ्रीका। यहाँ पे एक मैं दोबारा बना देता हूँ। देखिए, ये आपका यूरोप और ये है आपका अफ्रीका। यहाँ पे एक छोटी सी कंट्री है मोरक्को और यहाँ पे है स्पेन। तो इसको भी ये कनेक्ट करता है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर और ये जो लाइन आपकी दिखती है इसे कहते हैं स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। ठीक है, यहाँ से काफ़ी सारी सर्विसेज चलती हैं, फेरी सर्विसेज जो भी है आपकी बोट, शिप्स, क्रूज़, ये सब यहाँ से चलती है। और इनको जो सेपरेट करता है वो करता है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। ठीक है, यहाँ पे आपका अटलांटिक ओशियन और यहाँ पे आपका है मेडिटेरियन सी। ठीक, चलिए आई होप आप सम, समझ गए होंगे। आपको इसमें से दो क्वेश्चन याद रखने हैं कि ये किसको सेपरेट करता है, तो ये सेपरेट करता है स्पेन को और मोरक्को को, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, और ये कनेक्ट करता है कौन सी सी को, मेडिटेरियन सी और अटलांटिक, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये क्या बोल रहा है कि which of the following organ of human body are carbohydrate stored as glucogen. ठीक है, ग्लाइकोजन सॉरी। तो आ, इसका सही आंसर है, देखिए इसका आंसर आप इसको ऑप्शन से एलिमिनेट कर सकते हैं। इसका आंसर जो होगा वो स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन दोनों बिल्कुल नहीं होगा, स्टमक भी नहीं होगा, बट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बट ये इसका गलत आंसर है। इसका सही आंसर है लीवर। देखिए लीवर जो है हमारे शरीर का एक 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 मेन ऑर्गन है और इसका जो इसका जो इसका जो मेन इसकी जो मेन क्रिया होती है वो ये होती है कि आ, ये हमारे खून को साफ़ करता है और liver is also detoxifies chemical and metabolize drugs. देखिए बेसिकली जो लीवर होता है ये हमारे खून को भी साफ़ करता है, ठीक है, और इसमें से एक बाइल जूस निकलता है जो कि सिक्रीट होता है लीवर के अंदर, जिसको हम बोलते हैं बाइल डक्ट। ठीक है, और ये ख़त्म होता है हमारे इंटेस्टाइन में। ठीक है, तो आपको ज़्यादा ही नहीं याद रखना, बस आप ये देखिए कार्बोहाइड्रेट स्टोर जो होता है हमारा किस फॉर्म में होता है, ग्लाइकोजन, और ये कहाँ होता है, लीवर के अंदर। ठीक है, चलिए ये देखिए ये 2019 का क्वेश्चन आई थिंक, जो कि एक करंट क्वेश्चन है, बट आई थिंक ये मुझे वीडियो में लेना नहीं चाहिए था, बट कोई नहीं, आपको बता देता हूँ। अभी जो हमारा नया इंडेक्स आएगा, क्योंकि वो आने वाले एग्जाम्स के लिए अपडेटेड रहना चाहिए, तो मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा रैंकिंग वाइज, जो भी हमारे इंडिया की रैंक होगी और जो टॉप की और लास्ट की रैंक होगी।
तो मैं आपको बता देता हूँ, देखिए ये क्या क्या पूछ रहा है कि which of the following organisation publish an annual report. देखिए यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन पब्लिश करती है। देखिए काफ़ी सारे लोग जो हैं वो इंडिया की रैंक याद कर लेते हैं, बट यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन घुमा दिया है कि इसको पब्लिश कौन करता है। तो इसको पब्लिश करती है, इन तीनों में से कोई सा भी ऑप्शन नहीं है, इसको पब्लिश करती है world economic forum, W E F, ठीक है। और 2019 के अकॉर्डिंग फर्स्ट नंबर पे है सिंगापुर, और इंडिया की जो रैंक है वो है 68, ठीक है। देखिए ये जो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जो है ये बेसिकली इसका मेन मतलब यही है कि हमारी जो कंट्री है वो हमारे सिटीजन्स के लिए कितनी आ, मतलब कितना बेनिफिशियल दे रही है और कितना आउटपुट दे रही है हमारे देश के सिटीजन्स को, ठीक है, प्रोस्पेरिटी ऑफ द सिटीजन्स. चलिए ये देखिए, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है और इसमें से मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताऊंगा। देखिए क्या बोल रहा है कि द मुग़ल एम्परर, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है। The Mughal emperor adopted the title of Alamgir. देखिए मुझे तो इसका ऑप्शन सीधे से ज़्यादा होगा, मैंने अभी एक मूवी देखी थी तानाजी, उसमें उसमें आलमगीर बोलते थे औरंगज़ेब को, ठीक है। काफ़ी अच्छी मूवी, आप भी देख सकते हैं, औरंगज़ेब। तो यहाँ से मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन क्या क्या निकलेंगे, आप इसको याद कर लीजिए। देखिए पहले तो आपको बताऊँगा कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या होगा आ, जो मुग़ल एम्परर का था। तो देखिए सबसे पहले आए थे आपका बाबर, फिर आया हुमायूं, फिर आया शेरशाह सूरी, फिर आपका आया अकबर, जो कि यंगेस्ट मुग़ल एम्परर थे, चौदह साल की एज में इनको गद्दी बिठा दिया गया था। और इनके जो सेनापति थे वो थे बहराम खान। इनके पास कोई चॉइस नहीं थी, बहुत ही अच्छे लीडर थे मुग़ल एम्परर के, काफ़ी जाने माने, अकबर द ग्रेट बोलते थे इनको, ठीक है। और उसके बाद जो इनके थे पुत्र वो थे जहांगीर, फिर आया शाहजहां, ये भी एक अच्छे नेता थे, अच्छे लीडर थे और इन्होंने काफ़ी अच्छे से संभाला था मुग़ल एम्परर को, जब तक इनका बेटा जो बहुत ही क्रूअल और बहुत ही चालाक था वो था औरंगज़ेब, ठीक है। औरंगज़ेब एक तरह का बहुत ही क्रूअल इंसान था।
और उसके बाद जो लास्ट था मुग़ल एम्पायर का शासक, वो था बहादुर शाह टू। इसके बाद मुग़ल एम्पायर ख़त्म हो गया था। ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ आलमगीर आलमगीर जो था ये आ, टाइटल था औरंगज़ेब का। और यहाँ से क्वेश्चन और बनता है कि शाहजहाँ का जो टाइटल था वो वो क्या था, मतलब मोस्टली पूछता नहीं, बट आप जान लीजिए। इस इनको बोलते थे खुर्रम और जहांगीर को बोलते थे सलीम। ये पूछा जा चुका है एग्जाम्स के अंदर, सलीम किसका टाइटल था या फिर सलीम से किसको बुलाया जाता था अकबर के, सॉरी मुग़ल के शासक में, मुग़ल के काल में। ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ कुछ और बातें जहांगीर से जुड़ी हुई। जहांगीर ने आ, शादी करी थी मिहिर निसा से और इन्होंने बाद में इसको टाइटल दिया नूर जहाँ का। देखिए आप नूर जहाँ को जहांगीर शाहजहाँ से कनेक्ट मत करिए। शाहजहाँ की बेगम, शाहजहाँ की बीवी कोई और थी, मुमताज़ बेगम। ठीक है, तो आ, जो जहांगीर था उसका जो आ, हाँ देखिए जहांगीर के कोर्ट में एक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के एक लीडर आए थे, उनको बोला जाता है आ, जो जहांगीर के कोर्ट में आए थे पहली बारी। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद कर लीजिए। 1605 में पहली बार सर विलियम हॉकिंस अपने जहाज हेक्टर के साथ आए थे जहांगीर के कोर्ट पे। ठीक है, परमिशन मांगने के लिए कि काफ़ी सारे गिफ्ट्स भी लाए थे वो और काफ़ी सारी चीज़ें लेके आए थे लुभाने के लिए। यहीं से हमारे जो देश का जो काया पलट था यहीं से स्टार्ट हो गया। तो इन्होंने इनको कन्विंस किया कि आप यहाँ पे हमें फैक्ट्री खोलने के लिए अनुमति दे दीजिए। तो इन्होंने स्टार्टिंग में तो काफ़ी जहांगीर जी ने हेजिटेट किया कि हम नहीं करने दे सकते ऐसा, आपको यहाँ पे परमिशन नहीं मिलेगी। फिर एक बार 1605 में, 1615 में आ, यही विलियम हॉकिंस का एक नुमाइंदा कह सकते हैं आप इनको, जो उनका छोटा ऑफिसर था, वो आया थॉमस रो। ठीक है, थॉमस रो आया और आ, ये भी ईस्ट इंडिया कंपनी का ही एक, एक आदमी था जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी से रिप्रेजेंट कर रहा था उसको। तो इन्होंने फिर इनको कन्विंस कर लिया जहांगीर को, और जहांगीर ने फैक्ट्री खोलने की परमिशन दे दी सूरत में।
ठीक है, तो पहला जो बंदा था वो ईस्ट इंडिया कंपनी का सर विलियम हॉकिंस, वो आया था जहांगीर के कोर्ट में। आपको बस यही याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे और एक बात बताता हूँ आपको औरंगज़ेब से रिलेटेड। औरंगज़ेब ने आ, हमारे जो टेंथ सिख गुरु थे उनको मार दिया था, एग्जीक्यूट कर दिया था। क्यों? क्योंकि उन्होंने इस्लाम कबूलने से मना कर दिया था। ठीक है, और इनका नाम क्या था? इनका नाम था गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर, और ये टेंथ सिख गुरु थे। ठीक है, टेंथ सिख गुरु थे गुरु तेग गुरु तेग बहादुर, और इनको मरवा दिया था औरंगज़ेब ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये कंप्यूटर क्वेश्चन है और ये इसका आपको आंसर मोस्टली पता ही होगा। कह रहा है कि एक एमबी को मेगाबाइट ये कितने के बराबर होता है? ये होता है one zero two four kilobyte के। ठीक है, ये सारे ऑप्शन गलत हैं, ये बाइट्स तो बहुत छोटा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्या बोल रहा है कि ये भी कंप्यूटर क्वेश्चन है, ये क्या बोल रहा है कि इनमें से कौन सा एक इंटरनेट प्रोटोकॉल नहीं है। देखिए इंटरनेट के कंटेक्स्ट में, इंटरनेट की दुनिया में प्रोटोकॉल्स होते हैं। अब आपको ज़्यादा नहीं याद रखना, बस आप इतना रखिए कि इनमें से पीपीटी क्या होता है भाई? पीपीटी कुछ नहीं होता, this is nothing. Okay, these all are protocol, internet protocol IP. इसकी फुल फॉर्म होती है यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल। ठीक है, यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल। आपको इतना नहीं घुसना इसके अंदर, बस आप याद रखिए कि पीपीटी एक, ये तो फॉर्मेट होता है पावर पॉइंट का, ये कहाँ से आ गया जहाँ तक मुझे पता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, ये कह रहा है कि who among the following is the founder of macro economics. देखिए ये आपको यहाँ पे कंफ्यूज भी कर सकता है, बट एक्चुअल में जो मैक्रो इकोनॉमिक्स होती है वो एक बड़े लेवल की इकोनॉमिक्स होती है। यहाँ पे माइक्रो इकोनॉमिक्स भी होती है जिसको खोजा नहीं गया था, बट एक वो उसकी उसको वो टर्म एक आया था जब आगे इकोनॉमिक्स में और पढ़ाई और और डिस्कवरीज तो नहीं कह सकते, बट काफ़ी सारी चीज़ें निकल के आई थी, वो बाद में आया था। बट मैक्रो इकोनॉमिक्स का जो फाउंडर बोलते हैं वो बोलते हैं जे एम काइनिस को। The father of macro economics is J M Keynes. ये काफ़ी मैक्रो लेवल पे इकोनॉमिक्स होती है, जैसे कंट्री वाइज, स्टेट वाइज कि हमारे देश की इकोनॉमिक्स कैसी है उस हिसाब से। ठीक है, और एक और क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, ऐसे को टेक अवे दूंगा आपको यहाँ पे। एडम स्मिथ, He is also known as father of modern economics. ठीक है, इनको बोलते हैं founder of, sorry, father of modern economics. ठीक है, चलिए ये आपको याद रहेगा ना, मैक्रो इकोनॉमिक्स का जो फाउंडर था वो कौन था? J M Keynes, John Maynard Keynes. आप इतना देखिए काइनिस के नाम से आपको याद हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखिए क्या बोल रहा है कि under the sustainable alternative towards affordable transportation S A T A T, S A T A T scheme, एक कोई स्कीम थी, is being promoted as an alternative transport fuel. ठीक है, पहले तो आप ये जान लीजिए कि ये S A T A T है क्या। ये इसको सेटअप किया गया था, इसको सेटअप किया था, ये किया गया था क्योंकि एक कंप्रेस्ड बायोगैस का प्रोडक्शन प्लांट बने जो कि मार्केट में अवेलेबल हो ईजिली, और ये एक काफ़ी अच्छा फ्यूल है, सोर्स ऑफ फ्यूल है, जिससे हमारे ट्रां-, हमारे एनवायरनमेंट पे काफ़ी इफेक्ट नहीं पड़ता as compare to petrol, diesel वगैरह वगैरह। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर मैंने आपको बता दिया है कंप्रेस्ड बायोगैस। ठीक है, C N G is also a purified form of biogas, but compress जो बायोगैस है वो एक natural, it's a kind of very natural biogas form, और ये uh, एक अच्छा अल्टरनेटिव है हमारे एलपीजी और सीएनजी का, जो कि आने वाले टाइम में काफ़ी कॉमन हो सकता है ये कंप्रेस्ड बायोगैस। ठीक है, ये काफ़ी नेचर के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस सेट का लास्ट क्वेश्चन, फिर हम ये वीडियो क्लोज कर देंगे। ठीक है, ये क्या बोल रहा है कि विच ऑफ द फॉलोइंग, देखिए ये भी फ्यूल का क्वेश्चन है। ये क्या बोल रहा है कि which of the following fuels has calorific value. Calorific value क्या होती है? एक अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है जो कि प्रोड्यूस होती है और बिल्कुल वो एंड तक चलती है। ठीक है, वो हंड्रेड परसेंट अपना यूटिलाइज करती है अपनी एनर्जी का, अपने सोर्स का। सॉरी मुझे म्यूट करना पड़ा, मैं आपको फिर से बता देता हूँ। देखिए क्या बोल रहा है कि which of the following fuel has a calorific value equal to petrol. देखिए आ, इसका मतलब होता है कि जो अपनी एनर्जी का हंड्रेड परसेंट दे। ठीक है, तो इसका सही आंसर है केरोसिन। देखिए अगर आप इसे जलाएंगे ना तो आपको इसका हंड्रेड परसेंट एनर्जी आपके सामने जलता हुआ दिखाई देगा और ये अपनी पूरी पोटेंशियल से जलेगा। ठीक है, और kerosene is also used in, जहाँ तक मुझे पता है ये यूज़ होता है एयरक्राफ्ट के अंदर भी।
ठीक है, तो इसका सही आंसर है केरोसिन ऑयल। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको काफ़ी इससे जानने को मिला होगा। और अब आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहिए और आप हमारी इंग्लिश की वोकेबलरी की जो हम सीरीज़ डेली लेके आ रहे हैं उसे भी फॉलो कर सकते हैं। उसमें काफ़ी सारे न्यू वर्ड्स हैं जो प्रियंका मैम आपके सामने पढ़ा रही हैं और उनका पढ़ाने का तरीका बहुत ही अच्छा है। और आप इस, इस सीरीज़ को भी फॉलो करिए तो जिससे आपके कंटिन्यूएशन ऑफ फ्लो बना रहेगा। बस आपको अपने दूसरे सब्जेक्ट्स पे ध्यान देना पड़ेगा और आप बाकी सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आप मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।